हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल defence affairs पर। दोस्तों, ये बात आप सभी जानते होंगे कि इंडिया के ज़्यादातर टेरेंस काफ़ी रफ है, क्योंकि वो काफ़ी हाई ऑल्टीट्यूड पर सिचुएटेड है। हाई ऑल्टीट्यूड्स पर होने की वजह से उनके सरफेस एरिया काफ़ी अनइवन होते हैं, जिस वजह से उन टेरेंस पर कई सारी चीज़ें करना मुश्किल हो जाता है और अलग अलग चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है। इसी के चलते हाल ही में एक खबर आई है जिसमें ये पता चला है कि Indian army 300 indigenous logistics rough terrain vehicles खरीदने का प्लान कर रही है, जिन्हें लोड्स की ट्रांसपोर्टेशन और मीडियम से लेकर हाई ऑल्टीट्यूड वाले एरियाज में कैजुअलिटीज के केसेस में इवैक्यूएशन के लिए भी यूज किया जा सकता है। मैटर से रिलेटेड ऑफिशियल्स ने बताया कि आर्मी फास्ट ट्रैक प्रोसीजर को इमरजेंसी प्रोक्योरमेंट के अंडर इन्वोक करेगी और highly mobile multi configurable wheeled vehicles को खरीदेगी। आर्मी ने ये डेवलपमेंट करने का फैसला Ladakh सेक्टर और इंडिया के दूसरे ईस्टर्न सेक्टर्स में भी लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के पास चाइना के साथ पॉसिबल स्टैंड ऑफ्स के चलते लिया। 2020 में भी Chinese आर्मी ने LAC के थ्रू इंडिया पर अटैक करने की कोशिश की थी, पर वो अपनी इस कोशिश में नाकामयाब रहे थे। इसी के चलते अब Indian Army पहले से तैयारियां कर रही है ताकि टाइम आने पर इंडिया पूरी तरह से तैयार हो। आर्मी इन व्हीकल्स को ऐसे एरियाज में ऑपरेट करने की प्लानिंग कर रही है जिन एरियाज का टेम्परेचर माइनस ट्वेंटी डिग्री से लेकर प्लस फोर्टी फाइव डिग्री तक रहता है। टाइम के साथ साथ अब Indian Army चाइना के अलोंग बॉर्डर पर अपनी कैपेबिलिटीज को भी इम्प्रूव कर रहा है। आर्मी अपने सिस्टम में वैरायटी ऑफ वेपन्स इंट्रोड्यूस कर रही है। इन वेपन्स और सिस्टम्स में जो चीजें शामिल है वो है आर्टिलरी गन्स और स्वॉर्म ड्रोन, जो कि एनिमी टेरिटरी में ऑफेंसिव मिशंस को कैरी आउट कर सकते हैं। इनके अलावा अपग्रेड्स में longer range rockets, remotely piloted aerial systems और हाईली मोबिलिटी प्रोटेक्टेड vehicles भी एड ऑन किए जाएंगे। पिछले कुछ समय में ऐसा दो बार हुआ है जब इंडिया और चाइना की मिलिट्रीज के बीच स्टैंड ऑफ की सिचुएशन बनी है। जैसा कि पहले बताया गया, सबसे पहले तो ऐसा 2020 में Ladakh में LAC के पास हुआ। दूसरी बार ऐसा हाल ही में दिसंबर 2022 में हुआ। कुछ चाइनीज सोल्जर्स अरुणाचल प्रदेश के थ्रू इंडिया में आने की कोशिश कर रहे थे। इंडियन सोल्जर्स ने एक बार फिर से चाइना के इस मोटिव को फेल कर दिया और उन सोल्जर्स को वहीं पर रोक दिया। इसी के चलते चाइना एक बार फिर से ऐसी कोई हरकत ना करे, ऐसा कुछ कहा नहीं जा सकता। इसी वजह से Indian Army के लिए अब बहुत जरूरी हो गया है कि वो पहले से ही प्रिपेयर्ड रहे और चाइना की तरफ से आने वाले ऐसे किसी भी थ्रेट का सामना कर पाए। दोस्तों, इस बारे में आपकी क्या राय है जरूर बताइए और ऐसी ही नई वीडियोस के लिए चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए।